हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस टाइप का CB Editing सिखाऊंगा बिल्कुल इजी तरीके से। एंड गाइस, उससे पहले भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड गाइस बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो आपको कुछ इस टाइप का CB Editing करने के लिए गाइस आपको कुछ इस टाइप का बैकग्राउंड की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से वाले बैकग्राउंड को जस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। एंड गाइज डाउनलोड करने के बाद जस्ट इसे आपको PicsArt एप्लीकेशन में ओपन करनी है। एंड ओपन करने के बाद जस्ट आपको यहाँ से जिस भी पिक्चर को एडिट करनी है जस्ट आपको ऐड फोटो से ऐड कर लेनी है। सो गाइज जस्ट मैं यहाँ से ऐड फोटोज में चला जाता हूँ एंड जिस भी फोल्डर में हमारा यहाँ से पिक्चर है जस्ट मैं उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड गाइज यहाँ से हमारा पिक्चर का जो है यहाँ से बैकग्राउंड ऑलरेडी कट आउट किया हुआ है। अगर आपको कट आउट करने नहीं आता तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से वाले वीडियो देख के कट आउट करना सीख सकते हैं। फिलहाल गाइज मैं यहाँ से नीचे वाले पार्ट को जो है कुछ इस टाइप से क्रॉप कर दिया हूँ। एंड जस्ट गाइज मैं यहाँ से इसे अपने हिसाब से कुछ इतना फिट कर लेता हूँ। आपको भी गाइज अपने पिक्चर को कुछ अपने हिसाब से आपको फिट कर लेनी है। एंड कुछ इतना करने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से ऊपर वाले जस्ट पिक्चर को आपको सिलेक्ट रखनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से इफेक्ट वाले ऑप्शन में चले जाना है। एंड गाइज अभी देख सकते हैं हमारा यहाँ से जो है, यहाँ से हमारा शर्ट जो है यहाँ से ब्लैक कलर का है, जस्ट इसे हमको यहाँ से ग्रीन करनी है। सो जस्ट गाइज मैं यहाँ से नीचे कलर्स वाले ऑप्शन में आ जाता हूँ। एंड उसके बाद गाइज सबसे आपको यहाँ से नीचे से आपको फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ से कलराइज का आपको बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड गाइज डबल क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से ह्यू चेंज करने का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। सो जस्ट आपको कुछ इतना आपको लगभग 100 के आसपास आपको रखनी है। एंड उसके बाद गाइज आपका यहाँ से कलर जो है ग्रीन हो जाएगा। एंड उसके बाद गाइज जस्ट ऊपर में आपको इरेज का बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड इरेजर का आपको यहाँ से साइज़ अपने हिसाब से सेलेक्ट करके एंड गाइज जस्ट आपको यहाँ से पिक्चर को जूम करके एंड इसे फेस से एंड बॉडी से आपको कुछ इस टाइप से रिमूव कर लेनी है। एंड गाइज इसे केवल आपको शर्ट पे ही रखनी है। सो गाइज चलिए मैं यहाँ से कुछ इस टाइप से इरेज कर लेता हूँ, आपको भी गाइज कुछ इस टाइप से इरेज कर लेनी है। एंड गाइज अभी देख सकते हो मैंने यहाँ से सभी यहाँ से अच्छे तरीके से यहाँ से पेंट कर दिया है। एंड गाइज थोड़ा बहुत आपका यहाँ से बॉडी पे आ जाता है, जस्ट आपको यहाँ से इरेजर को सिलेक्ट करके एंड गाइज आपको कुछ इस टाइप से आपको इसे बॉडी से आपको रिमूव कर लेनी है। सो गाइज आप सब इसे बड़े ध्यान से कीजिएगा, फिलहाल मैं आपको बताने के लिए कर रहा हूँ। एंड गाइज कुछ इतना कर लेने के बाद जस्ट आपको ऊपर से डन करनी है। एंड गाइज एक बार और ऊपर से आपको डन करनी है। एंड कुछ इतना कर लेने के बाद गाइज आपका यहाँ से एकदम पूरा यहाँ से शर्ट जो है ग्रीन कलर का हो चुका है। जस्ट आपको यहाँ से ऊपर से आपको डन कर लेनी है।
एंड गाइज डन करने के बाद गाइज आपको यहाँ से टूल में चले जाना है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको एडजस्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज यहाँ से सैचुरेशन है, जस्ट इसे आपको लगभग सत्तर परसेंट इंक्रीज़ करनी है। एंड जस्ट आपको इरेजर वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से इन्वर्ट करके एंड जस्ट इसे आपको केवल शॉर्ट पे आपको ये वाले सैचुरेशन को आपको रखनी है। सो गाइज फिलहाल मैं कुछ इस टाइप से केवल शॉर्ट पे ड्रॉ कर लेता हूँ। आपको भी गाइज कुछ इस टाइप से केवल शॉर्ट पे आपको ड्रॉ कर लेनी है। फिलहाल आप सब अच्छे से कीजिएगा, मैं आपको जो है टोटली बताने के लिए कर रहा हूँ। एंड अभी देख सकते हैं गाइज हमने यहाँ से कुछ इस टाइप से अपना जो है यहाँ से सैचुरेशन को शर्ट पे ड्रॉ कर लिया है। एंड गाइज कुछ इतना करने के बाद जस्ट आपको ऊपर से डन करनी है। एंड गाइज एक बार और ऊपर से आपको डन कर लेनी है। एंड इतना करने के बाद गाइज फिर से आपको इफेक्ट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज जस्ट आपको यहाँ से आर्टिस्ट वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से राइट में आपको यहाँ से स्क्रॉल करनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको फैटल वन पे आपको डबल क्लिक करनी है। एंड गाइज कुछ सेकंड के लिए वेट करने के बाद आपका यहाँ से ऑटोमेटिक यहाँ से कुछ इस टाइप का इफेक्ट डल जाएगा। सो फिर से आपको एक बार और फैटल वन पे आपको क्लिक करनी है। एंड गाइज इसका आपको फेड को लगभग आपको इसे अस्सी परसेंट रखनी है। एंड जस्ट गाइज आपको इरेजर वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज जो भी आपके यहाँ से फेस पे ये वाला जो है इफेक्ट आ रहा है जस्ट उसे आपको फेस से इसे कुछ इस टाइप से आपको रिमूव कर लेनी है। जैसे कि गाइज मैं यहाँ से कर रहा हूँ। एंड कुछ इतना करने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से ऊपर से डन करनी है। एंड गाइज एक बार और आपको ऊपर से डन करनी है। एंड उसके बाद गाइज आपको कुछ पीएनजी की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से वाले जस्ट पीएनजी को डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइज जस्ट मैं यहाँ से पीएनजी को ऐड फोन ऐड कर लेता हूँ। आपको भी गाइज अपने पीएनजी को कुछ इस टाइप से ऐड कर लेनी है। सो फिलहाल गाइज हमारा यहाँ से पीएनजी वाले फोल्डर में आपका जिस भी फोल्डर में है जस्ट उसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। सो गाइज एक ठो हमारा लाइट पीएनजी है, जस्ट मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। एंड चलिए गाइज मैं यहाँ से अपने लाइट पीएनजी को सेलेक्ट कर लूँगा। एंड एक टेक्स्ट पीएनजी है, सो जस्ट गाइज मैं उसे भी यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड ऊपर से ऐड कर लेता हूँ। एंड सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से लाइट पीएनजी को लेके एंड इसका गाइज आपको ब्लेंडिंग मोड को स्क्रीन करनी है। सो मैं कुछ इस टाइप से स्क्रीन करके एंड गाइज आपको कुछ इस साइड में आपको जूम करके एंड गाइज कुछ इस टाइप से आपको फिट कर लेनी है। एंड गाइज इतना करने के बाद अब आप अब आपको टेक्स्ट पीएनजी को सिलेक्ट करनी है। एंड इसका भी गाइज आपको ब्लेंडिंग मोड को जस्ट स्क्रीन करनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से कुछ इस टाइप से यहाँ पे जिधर भी चाहिए आपको अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं। सो गाइज मैं कुछ इधर सेट कर लेता हूँ, आपको भी गाइज कुछ इतना करनी है। एंड जस्ट गाइज ऊपर से आपको डन कर लेनी है। एंड गाइज अभी देख सकते हैं हमारे यहाँ से पिक्चर PicsArt में जो भी Editing था वो कंप्लीट हो चुका है। जस्ट मैं इसे ड्रॉ टूल से गैलरी में सेव कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी मैं यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करके अपने पिक्चर को गैलरी में सेव कर लेता हूँ। एंड उसके बाद गाइज ये वाले पिक्चर को आपको Lightroom में ओपन करनी है। सो गाइज चलिए मैं यहाँ से अपने पिक्चर को जस्ट Lightroom एप्लीकेशन में ओपन कर लेता हूँ।
एंड गाइज जस्ट मैं यहाँ से ऑल फोटोज़ में आने के बाद जस्ट मैं यहाँ से अपने पिक्चर को जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। एंड गाइज सबसे पहले आपको इसका लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो गाइज आपको लाइट में जाना है एंड कॉन्ट्रास्ट को आपको लगभग तीस परसेंट आपको इंक्रीज़ करनी है। एंड गाइज हाईलाइट को आपको बीस परसेंट डिक्रीज़ करनी है एंड जो शैडो है इसे भी आपको तीस परसेंट इंक्रीज़ कर लेनी है। एंड गाइज जस्ट आपको ब्लैक को लगभग ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज़ करनी है। एंड कॉलर वाले टूल में जाने के बाद आपको वेवरेंस को लगभग ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ करनी है। एंड जस्ट गाइज आपको मिक्स टूल में जाना पड़ेगा एंड जो भी गाइज आपका यहाँ से फेस का कलर है जस्ट आपको ऑरेंज को सिलेक्ट करके एंड गाइज इसका सैचुरेशन आपको ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज करनी है। एंड जितना भी आपको फेस वाइट चाहिए उसके हिसाब से आप सब सैचुरेशन को लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर लीजिएगा। एंड गाइज कुछ इतना करने के बाद आपका जो भी यहाँ से कपड़ों का कलर है, सो फिलहाल गाइज मेरा यहाँ से कपड़ों का कलर जो है ग्रीन है, जस्ट मैं इसका सैचुरेशन फुल इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड गाइज और भी यहाँ से रेड वगैरह कलर वगैरह आप सब इसका सैचुरेशन वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे तीस परसेंट इंक्रीज़ कर देता हूँ। एंड जस्ट गाइज मैं ऊपर से डन कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइज जस्ट मैं इफेक्ट वाले ऑप्शन में आने के बाद टेक्सचर को टेन परसेंट रखूँगा। एंड गाइज क्लैरिटी को मैं यहाँ से ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड डिटेल्स वाले ऑप्शन में आने के बाद गाइज शार्पिंग को ट्वेंटी परसेंट, डिटेल्स को पूरा, एंड नॉइज डिटेक्शन को ट्वेंटी परसेंट एंड डिटेल्स को पूरा, एंड कलर नॉइज डिटेक्शन को twenty percent and details and smoothness को पूरा इंक्रीज़ कर लेता हूँ। एंड उसके बाद गाइज अभी हमारा पिक्चर देख सकते हो यहाँ से पूरी तरीके से रिटच हो चुका है। जस्ट गाइज मैं ये वाले पिक्चर को जस्ट गैलरी में सेव कर लेता हूँ। एंड गाइज उसके बाद ये वाले पिक्चर को आपको टूलविज एप्लीकेशन में ओपन करनी होगी ऑयल इफेक्ट ऐड करने के लिए। सो गाइज अगर आपके पास टूलविज एप्लीकेशन नहीं है तो आप प्ले स्टोर से उसे डाउनलोड कर सकते हैं, या गाइज लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से वाल, वो वाले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल गाइज जैसे हमारे यहाँ से गैलरी में सेव हो, होता है जस्ट मैं ओके पे क्लिक करके एंड गाइज जस्ट मैं यहाँ से होम पे आ जाता हूँ। एंड जस्ट गाइज मैं यहाँ से टूलविज एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। एंड ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। सो गाइज अभी हमारा एप्लीकेशन ओपन हो रहा है। एंड जस्ट गाइज आपको यहाँ से प्रो Editing पे आपको क्लिक करनी है। एंड जो भी आपका गैलरी का पिक्चर होगा आपका यहाँ से ओपन होके आ जाएगा। जस्ट आपको यहाँ से अपने पिक्चर को सिलेक्ट करनी है। एंड उसके बाद गाइज जस्ट आपको नीचे में इफेक्ट का है। एंड उसके बाद गाइज आपको सॉफ्ट स्मच पे आपको क्लिक करनी है। एंड गाइज आपको राइट के साइड में स्क्रॉल करनी है एंड दसवें नंबर आपको सबसे लास्ट वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करनी है। एंड मास्क पे क्लिक करके एंड गाइज आपको टोटली को क्लीन कर लेनी है। एंड गाइज पिक्चर को जूम करने के बाद जस्ट इसे आपको हेयर पे कुछ इस टाइप से आपको अप्लाई करनी है, जैसे कि गाइज मैं यहाँ से कर रहा हूँ, आपको भी कुछ इस टाइप से कर लेनी है। एंड उसके बाद गाइज ये वाले इफेक्ट को जस्ट आपको इसे अपने शर्ट पे भी कुछ इस टाइप से अप्लाई करनी है। सो आप सब यहाँ से अच्छे से कर लीजिएगा। फिलहाल गाइज मैं यहाँ से बताने के लिए आपको जल्दी जल्दी से यहाँ से ये वाला अप्लाई कर रहा हूँ, आप सब ध्यान से कर लीजिएगा। एंड गाइज अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिएगा, आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यह मेरा यूज़र नेम है Sk Edition थ्री।
सो आप सब फॉलो ज़रूर से कर लीजिएगा। मैं यहाँ से जस्ट इसे शर्ट पे कुछ इस टाइप से पेंट कर लेता हूँ एंड जस्ट गाइज मैं ऊपर से डन कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी देख सकते हो हमारा यहाँ से जो है पिक्चर पूरी तरीके से एडिट हो चुका है। जस्ट मैं इसे ऊपर से सेव कर लेता हूँ। सो आपको सेव वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड आपको यहाँ से क्वालिटी हंड्रेड परसेंट करके एंड सेव वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइज हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो जाएगा। सो गाइज यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। एंड गाइज मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।